नमस्कार, हम कक्षा बारहवीं का अध्याय ग्यारह त्रिविमीय ज्यामिति पढ़ रहे हैं। यह इस अध्याय का दूसरा सत्र है। पिछले सत्र में, यानी पहले सत्र में हमने रेखा के दिक् कोसाइन और दिक् अनुपात, रेखा के दिक् कोसाइन में संबंध, दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा के दिक् कोसाइन, उन पर आधारित उदाहरण और प्रश्नावली देखी थी। आज इस सत्र में अंतरिक्ष में रेखा का समीकरण निकालना सीखेंगे। कब कब? जब रेखा दिए बिंदु से दी गई दिशा से होकर जाती है और दो दिए गए बिंदुओं से होकर जाती है। आइए अब देखते हैं कैसे हम रेखा के समीकरण निकालें जब दिए गए बिंदु ए से जाने वाली तथा दिए गए सदिश बी के समांतर रेखा का समीकरण क्या होगा। देख सकते हैं हमारे पास क्या है, एक रेखा L है जिस पर बिंदु A है और हमें इस रेखा L का क्या निकालना है, समीकरण निकालना है जो कि समांतर है इस सदिश B के। आप ये मॉडल भी देख सकते हैं। ये हमारी रेखा L, ये हमारे क्या आ गए, अक्ष, x अक्ष, y अक्ष और z अक्ष। ठीक, अब ध्यान देंगे मूल बिंदु O के सापेक्ष। मान लीजिए कि बिंदु A, यानी ये जो बिंदु A है, ये वाला बिंदु A, इसका सदिश क्या है, A है। ठीक, मान लीजिए बिंदु A से जाने वाली तथा दिए गए सदिश B के समांतर हमारी रेखा L है, तो हमने मान ही लिया। L पर स्थित किसी स्वच्छ बिंदु, स्वेच्छ बिंदु यानी कोई भी आर्बिट्ररी पॉइंट, यानी कोई भी बिंदु हम ले सकते हैं, तो हमने ये बिंदु लिया है P बिंदु। ठीक, स्थिति सदिश, अगर हमने स्वेच्छ बिंदु लिया है तो इसका स्थिति सदिश क्या होगा, वह है R। तब सदिश AP यानी AP वह क्या होगा, वह हम जानते हैं, वह AP इस B सदिश के समांतर है। ठीक, तो हम क्या कह सकते हैं, जो AP सदिश है वह किसके बराबर होगा, लैम्डा सदिश B के, जहां ये जो लैम्डा है वह एक वास्तविक संख्या है। ठीक, और आप जानते हैं सदिशों की जो योगफल है उसके अनुसार इस सदिश AP को हम और कैसे लिख सकते हैं, AP का जो सदिश है इसे हम किस प्रकार लिख सकते हैं, सदिश OP माइनस OA, यानी ये जो AP है उसे हम कैसे लिख सकते हैं, OP माइनस OA। ठीक, वह किसके बराबर हुआ, अभी हमने देखा पहले ये किसके है, लैम्डा बी, और ये सदिश ओ पी आर माना था, ओ ए सदिश ए माना था, तो यानी लैम्डा सदिश बी बराबर सदिश आर माइनस सदिश ए। ठीक, तो हमें इससे क्या मिल रहा है, रेखा का समीकरण। तो अतः रेखा का सदिश समीकरण हम क्या कह सकते हैं, वह है आर सदिश रूप में, यानी सदिश आर बराबर ए सदिश जमा लैम्डा सदिश बी। ठीक, गौर करेंगे, ये जो प्राचल लैम्डा है यानी ये जो पैरामीटर लैम्डा है, इसके प्रत्येक मान के लिए जो समीकरण रेखा किसी बिंदु P की क्या बता रही है, स्थिति बताती है, यानी उसका पोजीशन बताती है। लैम्डा को बदलने पर ही हमारे जो P बिंदु है इसका स्थिति बदलेगी। ठीक, अब ये तो हमने क्या किया, सदिश रूप में देखा। तो अगर हम कहें कि आप कार्तीय रूप में रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए तो वह क्या होगा, तो आइए इसका कार्तीय रूप देखें। ए के निर्देशांक हमें क्या दिए हुए हैं, x one, y one, z one. रेखा की दिक् कोसाइन ए बी सी है। मान लीजिए किसी बिंदु P के निर्देशांक हैं क्या, एक्स वाई जेड। तो हम जानते हैं इसकी स्थिति सदिश क्या बनेगी, एक्स आई कैप जमा वाई जे कैप जमा जेड के कैप, जहां आई जे के क्या है हमारे मात्रक सदिश। ए किस तरीके से हम लिख सकते हैं, सदिश ए बराबर एक्स वन आई कैप जमा वाई वन जे कैप जमा जेड वन के कैप, और पी सदिश यानी सदिश बी बराबर ए आई कैप जमा बी जे कैप जमा सी के कैप। ठीक, गौर करेंगे ये जो सदिश बी है वह क्या दिखा रही है हमें, दिशा बता रही है। ठीक, तो मानों को यानी ये जो हमने मान निकाले थे इसको पहले वाले क्या कर दें हम, समीकरण में प्रतिस्थापित कर दें, तो हमें क्या मिलेगा, और समान रखने पर क्या चीज मिलेगी, x बराबर एक्स वन जमा लैम्डा ए, y बराबर वाई वन जमा लैम्डा बी, z बराबर जेड वन जमा लैम्डा सी। और इसी से आप देख सकते हैं क्या मिलेगा, x माइनस एक्स वन बराबर में lambda A, y minus Y one बराबर में लैम्डा बी, और z माइनस जेड वन बराबर में लैम्डा c। तो यहाँ से आप लैम्डा को विलोपन करके क्या निकाल सकते हैं? आपको एक समीकरण मिलेगा और वह क्या है? X माइनस एक्स वन बटे में a बराबर में y माइनस वाई वन बटे में b बराबर में z माइनस जेड वन बटे में c। और यही हमारी क्या है? कार्तीय रूप में रेखा का समीकरण। ठीक, आइए अब कुछ उदाहरण देखें। बिंदु पाँच दो माइनस दो से जाने वाली तथा सदिश तीन आई जमा दो जे माइनस छः के के समांतर रेखा का सदिश तथा कार्तीय समीकरण को ज्ञात करना है। हम जानते हैं इस बिंदु से हमारी रेखा क्या हो रही है, गुजर रही है। तो इसका स्थिति सदिश ज्ञात कर सकते हैं जो कि हमने ए से लिया है, संबोधित किया है। तो वे किसके बराबर हुआ? पाँच आई कैप जमा दो जे कैप माइनस दो के कैप। किसके समांतर देखना है हमें? सदिश बी के, जो कि हमें दिया हुआ है तीन आई कैप जमा दो जे कैप माइनस छः के कैप। तो सदिश रूप तो सरल है, वे क्या होगा? सदिश ए जमा लैम्डा सदिश बी, वही हमने लिख दिया। सदिश आर बराबर में ये मेरा सदिश ए जमा लैम्डा और ये मेरा सदिश बी। ठीक, अब कार्तीय रूप देखते हैं। कार्तीय रूप में गौर करेंगे x माइनस एक्स वन, यानी हम x में से किसको घटाते हैं? जिस बिंदु से हमारी रेखा गुजरती है। तो x माइनस पाँच बटे में दिग अनुपात हमारे नीचे आते हैं, यानी दिशा हमारी बटे में आती है। ठीक, तो x माइनस पाँच बटे में तीन बराबर y माइनस दो बटे में दो। देख सकते हैं इसके घटक, b के घटक क्या हैं? तीन दो माइनस छः। तो नीचे हर के अंदर हमारा वही आया, तो y माइनस दो बटे में दो और बराबर z जमा दो बटे में माइनस छः। ठीक, आइए अब आगे देखें। अब हम निकालेंगे रेखा का समीकरण जब दो दिए गए बिंदुओं से जाने वाली रेखा गुजर रही है। ध्यान देंगे, यदि हमारे पास दो बिंदु हैं तो उसमें जो रेखा हमारी गुजरती है वह अद्वितीय होती है। तो इसीलिए निकालते हैं अब इनकी रेखा का समीकरण। मान लेते हैं हमारे पास क्या है, दो बिंदु हैं ए और बी।
इसके निर्देशांक क्या है हमारे पास? X1, y1, z1 और x2, y2, z। ठीक, इसके स्थिति सदिश क्रमशः क्या ले लेते हैं? सदिश A और सदिश B। ठीक, अब R एक स्वेच्छ बिंदु P ले लेते हैं। ये जो हमारा P है, किसी भी यानी जो रेखा है हमारी L जो हमने मानी है, इस पर कोई भी बिंदु स्वेच्छ बिंदु P लिया है और उसका जो स्थिति सदिश है वह हमने R से संबोधित किया है। ठीक, अब बिंदु P जो है वो देखेंगे। बिंदु P रेखा पर यदि कब होगी? जब सदिश P किसके बराबर होगा, यानी ये जो AP है, ठीक, जो सदिश AP है वह किसके बराबर होगा? ध्यान देंगे सदिशों के योगफल के अनुसार वह किसके बराबर होगा? जब सदिश R माइनस सदिश A होगा। ठीक, ये इस तरीके से जा रहा है तो हम जानते हैं वह क्या होगा? सदिश AP बराबर में सदिश R माइनस सदिश A। इसी प्रकार सदिश AP वह किसके बराबर होगा? सदिश B माइनस सदिश A। ठीक, ये दोनों क्या हैं? ये दोनों समानुपाती होंगे। क्यों होंगे? क्यों? क्योंकि ये तीनों बिंदु हमारे कैसे हैं? संरेख हैं। तो हम क्या लिख सकते हैं? R माइनस ए बराबर में लैम्डा कोष्टक में जो हमने अभी क्या निकाला था, सदिश ए बी, यानी सदिश बी माइनस सदिश ए। ठीक, जहां ये लैम्डा हमारा क्या है, एक वास्तविक संख्या है। तो हमें क्या मिल गई? रेखा का समीकरण मिल गया है। वह हम किस प्रकार लिख सकते हैं? हम इस प्रकार लिख सकते हैं कि सदिश आर बराबर में सदिश ए जमा लैम्डा बी सदिश बी माइनस सदिश ए, किसमें? कोष्टक में, जहां लैम्डा मेरा कोई भी वास्तविक संख्या है। ठीक, तो आइए इस पर एक उदाहरण देखें। सबसे पहले उदाहरण से पहले जैसे कि हमने पहले किया था, सदिश रूप देखा, तो इसका भी कार्तीय रूप देखना बनता है। तो आइए अब देखें सदिश रूप से कार्तीय रूप में व्युत्पन्न करना, इसे किस प्रकार करेंगे। बहुत सरल है, वही करेंगे हम। क्या करना है हमें? लैम्डा का विलोपन। तो आर हमारे पास स्वेच्छ बिंदु P का स्थिति सदिश है, ठीक? वे क्या आया? X आई कैप जमा वाई जे कैप जमा z के कैप। जो बिंदु A है उसका सदिश A किसके बराबर हुआ? X one आई कैप जमा y one जे कैप जमा z one के कैप। और सदिश B ये क्या हुआ? ये बराबर x to I cap जमा y to J cap जमा z to के कैप, ठीक? जहां आप जानते ही हैं ये आई जे के क्या हैं, ये सारे मात्रक सदिश हैं यानी यूनिट वेक्टर्स हैं, ठीक? जो कि किसकी दिशा के सापेक्ष हैं? X, Y और Z अक्षों के, ठीक? तो अब हमने क्या किया, इन सभी मानों को अपने सदिश रूप के समीकरण में प्रतिस्थापित कर दिया। प्रतिस्थापित करने पर आप पाएंगे कुछ ऐसा समीकरण, यानी r सदिश यानी सदिश r बराबर में x one आई कैप जमा y one जे कैप जमा z one के कैप प्लस लैम्डा में, और ये हमारा कोष्टक में रहेगा x two minus x one I cap जमा y two minus y one J cap plus कोष्टक में z two minus z one के कैप, और यहाँ हमारा कोष्टक बंद हो गया, ठीक? तो दोनों का परस्पर समान रखने पर हमें क्या मिलेगा? X बराबर x1 जमा लैम्डा x2 minus x1, y बराबर y1 जमा लैम्डा y2 minus y1, और यहाँ z बराबर z1 जमा लैम्डा z2 minus z1। अब हम तीनों में से लैम्डा का विलोपन कर सकते हैं और विलोपन करने पर हमें क्या मिल जाएगा? कार्तीय रूप में रेखा का समीकरण। हमें क्या मिला? सामने है आपके x minus x one बटे में x two minus x one बराबर y minus y one बटे में y two minus y one बराबर z minus z one बटे में z two minus z one. गौर करेंगे ये क्या मिल रहा है। आपको पता है हर में हमने क्या लिखे थे? दिग अनुपात। और आप जानते हैं यदि हमारे पास दो बिंदु दिए होते हैं तो उसके दिग अनुपात कैसे निकाल सकते हैं? X two minus x one, y two minus y one और z two minus z one से। तो वही हमने लिखे, ठीक? तो आइए अब आगे उदाहरण देखेंगे। बिंदुओं, ये हमारे पास दो बिंदु हैं जिसके निर्देशांक क्या दिए हुए हैं, माइनस एक, शून्य, एक, तीन, चार और दो। इन दोनों से होकर जाने वाली रेखा का सदिश समीकरण और कार्तीय रूप ज्ञात कीजिए। वही दोनों सरल है। मान लीजिए हमारे पास इन दोनों एक का सदिश ए और दूसरे का हमने सदिश बी, बिंदुओं का ए और बी के स्थिति सदिश माने हैं। ठीक, सदिश ए किस प्रकार हम लिख सकते हैं? माइनस एक आई जमा के कैप, क्योंकि जो जे का घटक है वह शून्य है। तो सदिश बी क्या बना देख सकते हैं, वह बना तीन आई कैप जमा चार जे कैप जमा दो के कैप। याद करेंगे हमारा सदिश रूप क्या था? सदिश आर बराबर में सदिश ए जमा लैम्डा सदिश बी माइनस सदिश ए। तो यानी हमने बी माइनस ए निकालना है। दोनों घट जो है हमारे सदिश ए और सदिश बी के घटक माइनस करके हमें ज्ञात हो जाएगा। वे क्या आया? तीन में से माइनस माइनस एक करेंगे तो चार मिला। फिर चार में से शून्य माइनस करने पर चार और दो में से एक माइनस करने पर एक, तो यानी सदिश बी माइनस सदिश ए कर क्या मिला हमें? हमें सदिश मिला जिसके चार आई कैप जमा चार जे कैप जमा के कैप। ठीक, इसी प्रकार आप इन सभी मानों इस रूप में जो कि सदिश रूप है इसमें प्रतिस्थापित कर सकते हैं और आपको उत्तर मिल जाएगा। अब हम देखते हैं कार्तीय रूप। कार्तीय रूप सरल है। X minus x one, x one क्या है? किसके निर्देशांक? जिस बिंदु से हमारी जो रेखा है वो गुजर रही है, वह बिंदु क्या है? माइनस एक। तो x जमा एक बटे में चार, जो कि हमने यहाँ निकाला था, बराबर y माइनस शून्य, तो ये हमने सिर्फ y रखा बटे में चार। अब z माइनस एक बटे में एक। ठीक, तो कार्तीय रूप भी हमने देख लिया। इस पूरे सत्र में क्या क्या देखा? यदि L1 M1 N1 और L2 M2 N2 दिक कोसाइन वाली दो रेखाओं के बीच न्यून कोण कैसे प्राप्त करा जा सकता है, ठीक, उसका कार्तीय रूप भी देखा। तो आशा करते हैं आपको इस सत्र में आनंद आया होगा, समझ आया होगा। धन्यवाद।